हेलो फ्रेंड्स बूड मॉर्निंग मेरा नाम सरोज है एसके भेष्टिज में आपका स्वाधत है आए मैं हेल्थ के बारें बताऊंगे नोनी की फायदे की नोनी खाने से हम लोगों को सरीर में क्या क्या फायदे है इसके उपर मैं चर्चा करूंगी इसके वीडियो देखने स से पहले आप अगर आपको अच्छा लगे मेरा वीडियो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और वे लगां घंती दबाना ना भूलें शेयर जरूर करें माइ डियर फ्रेंड्स ये नोनी देख्षिड एसिया में पाए जाने वाला एक उष्टकट बंधी है सदबाहर पेड़ है जो नोनी के नाम से जाना जाता है नोनी एक फल है नोनी फल के नाम से जाना जाता है मेरेंडा, सेटिफोलिया, प्रोटीन, कर्वोहाइड्रेड, हाई कंसेटेंस, बिटामिन और मिल्रट का मुख्य स्रोथ है इसमें और सेहत और बेतर बनाने में मदद करता है हम लोग को स्वस्त रखता है इसमें जो रोनाइन है जो मानों सरीर को मौजूद कोसिकाओं को दि कोसिका हम लोग को सरीर में कोसिका से ही बना है यह सेल्स से ही हम लोग का सरीर बना हुआ है जितना कोसिका है यह हम लोग जो खात पदा को जो चीज खाते है यह जितना गंदा है चीज जो हम लोग को सरीर में जाता है वो गंदगी से हम लोग को कोसिका क्या होता है उसका मु उसको सारा गंदगी को निकाल करके और उसको छिद्र को बड़ा करता है और बड़ा करता है ताकि हम लोग जो भोजन करें जो हम लोग भोजन करते हैं तो हम लोगो सही उसका भोजन का असर हम लोगो सरेल में हो और फायदा करें ये जितनी गंदगिया है उसको निकाल देता है और छिद्र को कोशिका को बढ़ा करता है जिसे पोसक तत्र सरीर में परवेश करते हैं जो पोसक ततो को और सोसर बढ़ाता है या एमिनियन सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करता है जितना सिस्टम हम लोग है शरील में क्योंकि इसमें कई तरह के जरूरी बीटामिन अर्मिनरस होते हैं या उन लोगों के लिए फाइदे मंद है जिनने सांस संबंदी, सांस लेने में प्रोग्लम हो कई समस्या है, तुअचा, बाल, कोशिका, पाचन तंत्र ये सभी सेल्स को स्वस्त रखने में ये मदद करता है परते केपसूल में पांच सम्मिली, मुरीडा, सेलिफोलिया का रस होता है जो कि हम लोग को शरीर में जितनी ओ सकता है, ये भरपूर मत्रा में हम लोग को शरीर में मिलता है ये नोनी बहुत बेतरीन और हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा प्रोटेक्ट है ताकि हम मुक्स्वस्त रहें, तंद्रोस्त रहें और जदी हमारे कोशिका और सेल्स सही रहेगा तो हर चीज से लड़ने की छमता ये रखता है ये प्रोटेक्ट, ये नोनी बहुत बेतरीन इसके फाइदा है और खाने का खाना खाने से पहले ये एक केपसूल सुबह में और खाना खाने के पहले फिर साम में एक केपसूल और दोस्तों ये पांच दिन कंटिन्यूग खाना है और दो दिन बैग कर देना है दो दिन नहीं खाना है फिर तिसरे दिन से वही सिटम खाली पेटे, एक केपसूर, खाना खाने के यदा घंटा पहले और साम में फिर पाँच दिन लगतार खाना है, दो दिन नहीं खाना है ये सब भी किसी को दे सकते हैं दस सल बच्चा से ले करके जितने उपर का हो दे सकते हैं इसको और ये इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है ये हरवल है, ये फल से बना हुआ है ताकि हम लोग को सेल्स अच्छा रहे और जो भी भोजन करते हैं, पाचन करिया सही रहेगा पाचन कंत्र को ये उतना छमता रखती है ताकि सारी गंदगी को निकाल करके और ये अपना काम करती है हर सरीर का जितना भी कोई का है जितना भी हम लोग सरीर में है कोई का हर बिमारी का ये बहुत बेहतरे काम करता है दोस्तों ये नोनी खाने में बहुत फैदामन्द है दोस्तों आप खाईए और लोगों को भी दीजिए और स्वस्त रहिए पंदरुस्त रहिए ताकि हर चीज को लड़ने में ये चंता रखती है दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो शेयर जरू किजिएगा और यूटूब चैनल देखने के लिए धन्य बात थैंक यू